तो कैसे मिल windows company का एक लीटर का थरमस है आज की वीडियों में इसका हम अन बॉक्षिंग करेंगे और इसके क्या-क्या अच्छाई है क्या-क्या बुराई है आपको लेना चाहिए और नहीं लेना चाहिए अगर आपको लेना है अगर आपको मंगाएंगे घर बैठे कैसे इसका आप दाम चक्कर पाएंगे कि कितने का है सारा डिटेल आज की वीडियो में हम आपको देने वाले हैं तो वीडियो आपके लिए काफी इंट्रेस्टिंग वीडियो है काफी यूजफुल वीडियो हैं अगर आप भी मिल्टन कंपनी का एक लीटर का थर्मस लेना चाहते हैं तो वीडियो आपको देखना चाहिए क्योंकि आज के वीडियो में हमने मिल्टन कंपनी का एक लीटर का थर्मस आनलाइन परचेज किया है तो आज उसके बारे में अच्छे तरीका से इस वीडियो में आपको समझाएंगे कि इसमें क्या क्या अच्छा है कैसे काम करता है इसकी quality क्या है सारी details के वीडियो में हम देंगे तो चलते हैं फटा पट इसे unboxing कर लेते हैं और आप वीडियो में देख पाएंगे हमने कैची साथ में ले लिया है क्योंकि इसी कैची से इस polythine को हम काटेंगे और काटने के बाद इसके अंतर जो भी product है उसे हम वाहर निकालेंगे और आपको दिखाएंगे कि इसकी quality क्या है इस product की और इसमें क्या अच्छा है क्या बुरह है सारी details के वीडियो में हम देंगे इससे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा अगर आपने हमारे चैनल को पहले से सब्सक्राइब किया है तो मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद करते हैं अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को आप सब्सक्राइब करने बगल में घंटी आएगी उसे भी दबादेने से क्या होगा हमारी हर वीडियो का नोटिपिकेसन आपको मिलेगा और आप हमारी हर वीडियो इजली फास्ट देख पाएंगे तो चलते जाता समयना लेते हुए पॉलेथीन को फटा फट कार लेते हैं और फिर मिल्टन कंपनी का जो थर्मा से बाहर निकालते हैं तो आप देख पाएंगे वीडियो में हमने पॉलिथीन को पॉलिथीन से डिब्बे को बाहर निकाल लिया है और डिब्बे के ऊपर एक बॉबल की पनी है जो डिब्बे के ऊपर अच्छी तरीका से लेपीटी हुई है और यह हाथ में जो बिल आप देखते हैं इसमें मारा एड्रेस पता कितने का मिला है सारा डिटेल इस पे लिखा हुआ है क्योंकि जब आप एड्रेस ने डालेंगे तो कैसे आपकी घर तक पहुचेगा तो आपको भी अगर लेना होगा तो सबसे पहला है अड्रेस यह सब डालना होगा उगर आप प्ल लेना है या पता करना है कि कितने का मिला है तो मिल जैगा और यह जो बुबल का पन्नी है इसे हाथ से पोड़ने में काफी मज़ा आता है तो यह डिब्बे के ऊपर अच्छी तरीका सा लेपेटा हुआ है तो इसे हम डिब्बे से बाहर कर देते हैं डिब्बे पे जो लेपेटी हुए उसे हम बाहर कर देते हैं अब आप देख पाएंगे डिब्बे रेट कलर का है और उसमें धरमस जो है एक लीटर का मिल्टन कंपनी का उसका लोगो भी दिख रहा है और यह कफ अगर आपको भी लेना होगा तो इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रप्शन में डाल देंगे आप वहां से भी पता कर सकते हैं कितने का मिला है और आप उस लिंक से घर बेटे आसानी से इसे मगा भी सकते हैं तो यह काफी अच्छा थरमस है आप यह इसे डिब्बे से बहार नि लिए तो वीडियो लाइक कर देना तो आप देख पाएंगे मिल्टन कंपनी का यह थरमस है और डिब्बे पर नाम भी लिखा हुआ है और यह कितने का मिला है प्राइस भी लिखा हुआ है इसमें क्या क्या भी सेज़ता है वह भी डिब्बे पर ही लिखा हुआ है फिलाल च पाएंगे जो मिल्टन कमपनी का एक लीटर का थरमस है उसको मने डिब्बे से बाहर निकाल लिया है और सबसे अच्छी बात है कि इसके साथ एक कबर दी गया है मतलब कबर दिया हुआ है जिसमें आफ इस थरमस को रखकर कहीं भी लेके जा सकते हैं कबर की क्वालिटी की बात मजबूत है ऐसा कुछ भी नहीं है कि एक दू बार आप खोलेंगे तो यह फेल हो जाएगा बिल्कुल भी नहीं चैन के क्वालिटी की बात करें तो काफी बेहतर है और इसमें जो कबर है यानि जिस कपड़े का कपर बना हुआ है वह भी काफी बेहतर है काफी मजबूत है तो इस जो इसका कपर इसमें आप रखकर कहीं भी लेकर जा सकते हैं थे आरमने कबर से भी बाहत निकाल लिया है और उसमें भी एक बुबल की पन्नी लगी हुई है एजले उसे भी हम हटा देते हैं पिर आपको दिखाते हैं कि मिल्टन कंपनी का जो थरमस हैं ग्लीटर का वो कैसा लगता है तो बिल्कुल भी अभी आपके सामने आ चुका है और इसकी क्वाल्टी की बात करें तो यह काफी बेहतर है काफी अच्छे क्वाल्टी की है और इसकी मतलब औजनाई की बात करें तो भी काफी हलका है और काफी मजबूत है और सबसे अच्छी बात है कि इस जिसे समय सरद्यीव का मोसम है, तन्ठी का मोसम है, अगर आपसमे चाय रखेंगे तो 24 घंटे तक चाय आपकी घर्म रहेगी अगर गढमिया में आप इसे थंढ़ा फानी समय राखेंगे तो भी 24 घंटे तक घंढा रहेगा कार disabilities क्या है, ठंड रहने का और गर्म रहने का तो कारण दोस्तों ये है कि इसका जो चदर है इसमें कापर लगा हुई है इसके चदर के अंदर कापर लगाई गई है जिसे के वज़ा से ये काफी देर तक गर्म चीज को गर्म रखता है और ठंडे चीज को ठंडा रखता है इसके चदर के बीच में कापर लगाई गई है त बड़ावाला उसमें आफ मालब अगर आपके पास क्षवी ग़्रास या कटोरी नहीं तो आप इसमें भी पर्ट के चाय गख्यरा पिसकते हैं तो यादि इसके अच्छाही की बात कि गयरें तो काफी बिदो में इतना ही